हेलो बच्चों, welcome in SS Kota classes. बच्चों, आज हम शुरू कर रहे हैं कक्षा छह का संस्कृत और इसमें हमारा आज पहला पाठ है पाठ है अकारान्त पुल्लिंग शब्दों से संबंधित। अकारांत शब्द क्या होते हैं? वे शब्द जो कि अ से समाप्त होते हैं, मतलब जिनका अंत अ पर होता है, जैसे कि राम, बालक, अश्व। तो ये शब्द जो हैं, ये सभी शब्द हैं अकारांत। और पुल्लिंग में कौन-कौन से सर्वनाम पद आते हैं वो भी इस पाठ में हमें बताया गया है। क्रियापदों के बारे में बताया गया है। क्रियापद मतलब जिसे कि हम हिंदी में क्रिया पढ़ते हैं, उसी तरह से संस्कृत में होती है धातु। संस्कृत में इसे धातु कहा जाता है। तो संज्ञा, सर्वनाम और क्रियापदों का जो यहाँ मेलजोल हमें सिखाया गया है, शुरुआत हमारी यहाँ पर है। एक बात मैं पाठ को शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि जिस तरह से हिंदी में आप एक वचन और बहुवचन पढ़ते हैं, उसी तरह से संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। संस्कृत में लिंग भी तीन होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। इसी तरह से संस्कृत में तीन पुरुष होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। आज हम यहाँ पर अकारान्त पुल्लिंग में एक वचन, द्विवचन और बहुवचन तीनों का मिश्रण पढ़ेंगे, किस तरह से इनका उपयोग किया जाता है, किस तरह से वाक्य बनते हैं, और छोटे-छोटे आज हम यहाँ पर वाक्य देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पाठ को। और पाठ के जो कठिन शब्द हैं पहले हम उन्हें देख लेते हैं। यहाँ पर जो शब्द आपके लिए बिल्कुल नए हैं इन्हें हम पहले पढ़ लेते हैं एक बार। चषक, चषक का अर्थ होता है गिलास। वृहत का अर्थ होता है बड़ा। सोचिकह, सोचिकह को आप दर्जी बोलते हैं हिंदी में। खेलती का अर्थ होता है खेलता है, ये खेल धातु है जिससे कि शब्द बना है खेलती। सिव्यति, इसका अर्थ होता है सिलाई करता है। शुनको का अर्थ है दो कुत्ते, शुनक मतलब होता है कुत्ता। गर्जतः का अर्थ है गरजते हैं। उच्च है, इसका अर्थ होता है जोर से, लाउडली।
एतो, एतो जो है सर्वनाम है एतत्, जिसका की अर्थ होता है यह, उसी से एक रूप बना है ये दोनों, इसका अर्थ है। बुक्कतः, बुक्कतः का अर्थ है भौंकते हैं। बलिवतों का अर्थ होता है दो बैल। धावतो, धावतः का अर्थ है दौड़ते हैं। कर्षतः इसका अर्थ है जोतते हैं या जोत रहे हैं। वृद्धा इसका अर्थ है बूढ़े। गायंती का अर्थ है गाते हैं या गायन कर रहे हैं। हसंती का अर्थ है हंसते हैं। स्यूता का अर्थ है थैले। हरित वर्ण मतलब हरे रंग का और नील वर्ण मतलब नीले रंग के। तो अब छोटे छोटे और भी इसमें कई सारे शब्द हैं जो कि आपको पाठ के दौरान पता लगते जाएंगे। तो चलिए पाठ की रीडिंग हम शुरू करते हैं। एषः कः, एषः जो है आपका ये एतत् से बना है। एतत् मतलब होता है यह, और एषः एक वचन के लिए काम में लिया जाता है। एक वचन को यह दर्शा रहा है, मतलब यहाँ आपसे पूछा जा रहा है यह क्या है, कह मतलब क्या है। एषः चषकः, आपके सामने देखिए चित्र है, चित्र किसका है, गिलास का है। तो आप बताएंगे यह एक गिलास है। किम एषः वृत्त, किम का अर्थ होता है क्या, क्या यह बड़ा है। बृहत का मतलब अभी बताया था बड़ा, क्या यह बड़ा है, प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। न एषः लघु, तो आप उत्तर देंगे नहीं यह छोटा है। लघु का अर्थ होता है छोटा। अब देखिए अगला चित्र आपके सामने है और इस चित्र से संबंधित प्रश्न आपसे किया जा रहा है। सह कह, सह भी यहाँ पर एक वचन के लिए प्रयोग में लिया जाता है। एक वचन अगर पुल्लिंग हो तो सह। इसका अर्थ है वह कौन है। सह जो है ये बना है तत् से और तत् का अर्थ होता है वह, तो एक वचन पुल्लिंग, वह कौन है। सह शौचिकः, शौचिक का अर्थ अभी आपको बताया था दर्जी, वह दर्जी है। शौचिकः किम करोति, अब आपसे यहां पूछा जा रहा है दर्जी क्या करता है, तो आप देख करके बता सकते हैं। आपसे आगे भी पूछा जा रहा है किम सह खेलती, क्या वह खेल रहा है।
न, सह वस्त्र सिव्यति। वह क्या कर रहा है? वह वस्त्र सिल रहा है। वस्त्र मतलब कपड़े सिल रहा है। अब देखिए अगला चित्र आपके सामने है। चित्र में आपके सामने दो कुत्ते बने हैं और आपसे पूछा जा रहा है ए तो कौ। ए तो जो है द्विवचन को दिखा रहा है। द्विवचन मतलब दो कुत्ते यहाँ पर हैं, इसलिए आपसे पूछा जा रहा है ए तो कौ। ए तो एतत् से बना है और एतत् का अर्थ होता है यह, मतलब यह दोनों कौन है। ध्यान से देखते जाइएगा और अर्थ को समझते जाइएगा। यह दोनों कौन है? एतो शुनको स्तः, यह दोनों कुत्ते हैं, या आप कह सकते हैं यह दो कुत्ते हैं। किम एतो गर्जतः, क्या ये दोनों गरजते हैं? गर्जतः का अर्थ होता है गरजते हैं। न एतो उच्च बुक्कम बुक्कत, नहीं ये दोनों उच्च मतलब जोर से और बुक्कतः मतलब भौंकते हैं। नहीं ये दोनों जोर से भौंकते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने देखिए, बैल है और उनके साथ में एक कृषक है। तो कौ, तो आपके सामने शब्द है और ये जो शब्द है तो ये भी आपको बहुवचन के बारे में बता रहा है। बहुवचन यहाँ पर दो द्विवचन, सॉरी द्विवचन के बारे में बता रहा है और ये भी तत् से बना है। तत् मतलब कि इसका एक वचन होता है सह, द्विवचन होता है तो और बहुवचन होता है ते। सह तौ ते। तो यहाँ लिखा है तौ कौ, वे दोनों कौन हैं? तो बलिवदो स्तः, बलिवदो मतलब अभी बताया था बैल, वे दोनों बैल हैं, या आप कह सकते हैं वे दो बैल हैं। किम दो धावतः, क्या वे दौड़ते हैं? न तो क्षेत्र कर्षतः, नहीं वे क्या कर रहे हैं? वे दोनों खेत जोत रहे हैं। कर्षतः मतलब होता है जोतना। चलिए अगले हम पेज पर बढ़ते हैं। आगे हमसे पूछा गया है, आपके सामने देखिए क्या है, आपके सामने कुछ थैले रखे हैं। उस थैलों के लिए आपसे प्रश्न किया जा रहा है, एते के, यह क्या है? एते स्यूताः सन्ति, स्यूताः का अर्थ अभी बताया था, स्यूताः अर्थ होता है थैले। ये सभी थैले हैं।
एते जो है बहुवचन के लिए प्रयोग में लिया जाता है और ये होता है यह शब्द के लिए, मतलब कि इसका एक वचन होता है एषः, द्विवचन है एतो और इसका जो बहुवचन है वह है एते। एषः एतो एते। तो ये आपके लिए देखिए बहुत सारे हैं, दो से ज्यादा हैं, तो आप इसके लिए लगाएंगे बहुवचन और एते के मतलब वे सभी क्या हैं, वे सभी थैले हैं। किमेते हरितवर्णा, क्या ये सभी हरे रंग के हैं? नहीं, एते नीलवर्णा सन्ति, नहीं ये नीले रंग के हैं। ते के, अब देखिए यहाँ पर ते शब्द आया है और ते अभी मैंने बताया था ये है वह के लिए, तो आपसे पूछा जा रहा है वे कौन हैं? ते वृद्धा सन्ति, वे बूढ़े हैं। किम ते गायन्ति, क्या वे गा रहे हैं? गायंती का अर्थ होता है गा रहे हैं या गाते हैं। नहीं ते हसंती, नहीं वे हंस रहे हैं। तो बच्चों ये तो है इस पाठ का हिंदी में पूरा अर्थ, और मैंने आपको लगभग सभी शब्दों का एक एक करके अर्थ बता दिया है। I hope आपको ये अर्थ समझ में आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे इसके प्रश्नोत्तर, तो आप इसको पाठ को अच्छे से पढ़िए जिससे कि आपको प्रश्नोत्तर भी अच्छी तरह से आप इसके कर पाएंगे। चलिए हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। और हाँ, वीडियो को लाइक करना ना भूलें।